देखिए नाइट्रोबेंजीन है H2PD के साथ रिडक्शन हो रहा है। मैं आपको फिर से बता देता हूँ H2PD लिख दो या लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड लिख दीजिए F E plus H C L Z N plus H C L S N plus H C L ये दे दें, या F E plus H I N Z N plus H proton है ना S N plus H proton तो सब में आपको NO2 को हटा के NH2 जोड़ देना है, यही आपका रिडक्शन हो जाएगा। तो जो आपका ए कंपाउंड बना वो ये हो गया यहाँ पे NH2 ठीक है। अब इसकी रिएक्शन हो रही है इस वाले कंपाउंड से, देखिए C H three C double O O C double O C H three. जैसे ही आपने देख लिया यहाँ पे लोन पेयर है, इसके बाद तो आपको सोचना ही नहीं था, ये अटैक करेगा इस पे, ये बॉन्ड ब्रेक हो गया। अब ये जब बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा तो यहाँ पे देखिए एन एच एक एच है पॉजिटिव हो गया, और यहाँ पे C double bond O C H three जुड़ गया। प्रोटॉन ऑब्वियसली एज यूजुअल निकल जाएगा, प्रोटॉन एन एच बन जाएगा, और ये जो C H three C double bond O O negative था, यहाँ पे ये वाला प्रोटॉन यहाँ जुड़ जाएगा, एसिटिक एसिड और बन जाएगा। तो ये दो प्रोडक्ट बन गए। फिलहाल इसमें इंटरेस्टेड है आपको, ये हो गया बी, ये हो गया आपका ए। तो जो आपका करेक्ट आंसर हो गया इसके अकॉर्डिंग आपका हो गया option number one, N H C double O C S three. Okay, I hope guys आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा।